चाय छाननी में कभी भी गंदगी जम जाए इस तरह से तो कभी भी चाय छाननी को फेंकना नहीं है। कभी भी बहुत लोग क्या करते हैं, चाय छाननी बहुत ज़्यादा उसके ऊपर पत्ती के जो दाग लग जाते हैं, मतलब जैसे मैल जम गया, बहुत बुरी लगने लगती है, बहुत लोग फेंक देते हैं, तो फेंकना नहीं है। छन्नी को क्लीन करके दिखाऊंगा। अभी देख सकते हैं यहाँ पे क्या करना है। देखिए यहाँ पे मैंने एक चम्मच कास्टिक सोडा इसमें डाला है। अब एक चीज़ और लेने वाला हूँ। देखिए आर एस किचन ज्ञान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करके रखें, क्योंकि ऐसी ऐसी यूज़फुल टिप्स आपको मिलती रहेंगी चैनल पे। एक चम्मच मैंने यहाँ पे देखिए बेकिंग सोडा लिया है, इसके ऊपर डाल दिया। ये पानी में मिक्स हो जाएगा और आपको बिना मेहनत मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए इस तरह से हिलाते रहना है छन्नी को गर्म पानी में। आपको पहले थोड़ा सा पानी गर्म कर लेना है, उसके बाद में उसके अंदर आपको कास्टिक सोडा और बेकिंग सोडा यूज करना है। देखिए इस, इस तरह से इसको हिलाते रहना है। छन्नी की कंडीशन देख रहे हैं, ये तो कुछ भी नहीं है। बहुत लोग तो इतनी गंदी कंडीशन कर लेते हैं चाय छन्नी जो स्टील की होती है, लोहे की, कि उस पर बहुत ज़्यादा मैल जम जाता है। ये चाय की पत्ती का असर होता है। अब देखिए इसका जो जितनी भी गंदगी थी ना, देख सकते हैं आप कंडीशन, छन्नी की जो गंदगी थी वो पानी के अंदर आ चुकी है। बेकिंग सोडा और कास्टिक सोडा स्टील पर लगी गंदगी को मात्र सेकंडों में ख़त्म कर देती है और स्टील को फिर से नया कर देती है। तो ये रामबाण तरीका है। छन्नी ख़राब हो जाए या आ, मतलब कोई भी स्टील की चीज़ हो, ज़रूरी नहीं है आटे छानने वाली छन्नी ख़राब हो जाती है, इस तरह से आप क्लीन कर सकते हैं। स्टील की बाल्टी है, चिमनी है, सिंक है, कोई भी चीज़ को आप क्लीन कर सकते हैं इस तरह से। देखिए सारी गंदगी, कोई मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से पकड़ के छन्नी के पिछले हिस्से को आपको हिलाते रहना है और देखिए सारी गंदगी ख़त्म। अब हम इसको धोएंगे और आप लोग हैरान रह जाओगे। ये देखिए इस तरह से। आर एस किचन ज्ञान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो। तो देख सकते हैं हमारा जो छन्नी था वो फेंकने से बच गया और हमने फिर से इसको नया कर लिया है। देख सकते हैं हमारी छन्नी, चाय छन्नी की कंडीशन बिल्कुल ओके हो चुकी है नई। छोटा वीडियो है, स्किप ना करें और वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि आगे भी आपको ऐसी ऐसी यूज़फुल टिप्स मिलती रहेंगी। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।